अच्छे कंटेंट मैंने कई बार सर के चैनल्स पे देखे हैं मैंने और अ, सर ने मुझे पहले भी इंटरव्यू किया है। दर्शकों से मेरा यही अपील है कि ज़्यादा से ज़्यादा सुनें इस इंटरव्यू को और जितने भी सर के इंटरव्यूज़ आते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा सुनें और अपना प्यार दें, लाइक शेयर और comment दबा के करें। तू मेरा अक्स तू मेरी जान बन गया, जो ना भूलूंगा तू वो निशान बन गया। मेरी गाड़ी जो है अब चल पड़ी।
चल पड़ी है, अभी गाड़ी कहीं रुकने वाली नहीं है।
जी जी बिल्कुल, मैं अब पूरी कोशिश और पूरा जान लगा दूंगा। तेरी खातिर हर एक कसम हर एक रिवाज तोड़ देंगे, तेरे लिए ज़माना छोड़ देंगे। दर्शकों ने इतना प्यार दिया है और मुझे लोगों का इतना सपोर्ट मिला है, इतना आशीर्वाद मिला है, जिसकी वजह से मैं आज यहाँ पे हूँ। सबके हूँ जाने ला की रोग बड़ा बाउर हा, तड़पा के जान ले सन माहुर हा। सबके हूँ जाने ला की रोग बड़ा बाउर हा।
नमस्ते, नाम मेरा आदित्य है और आप thepanchayat देख रहे हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटी सी अपील रहेगी, वीडियो को अंतिम तक देखिएगा और वीडियो को शेयर कीजिएगा और साथ ही साथ हमारे चैनल पर अगर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और Facebook पेज पे फॉलो भी कर लीजिएगा। इस वक्त जो हमारे साथ मौजूद हैं ये किसी परिचय का मोहताज नहीं है, इनको अब सब कोई जान चुका है, सब कोई देख चुका है इनको। इनके गाना कई लाख लोग भी सुन चुके हैं। इनका नाम तो अब जान ही ले जान ही गए होंगे, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देता हूँ। इनका नाम himanshu yadav हुआ, जो कि पिछले कई दिनों से काफ़ी चर्चा में है। वायरल चले, उसके बाद से हिमेश रेशमिया ने इनको ब्रेक दिया मुंबई बुलाकर। इनके पास फ़ोन आया है, मुंबई चले गए। वहाँ से इन्होंने दो गाना जाकर गाया और दस गाने का कॉन्ट्रैक्ट हुआ। उसके बाद से दो गाना लॉन्च होने के बाद ये बिहार आए हुए हैं। हम लोग इनसे बातचीत करते हैं। कैसा लग रहा है अब आपको?
सबसे पहले तो आपके दर्शकों को नमस्कार।
जी।
और फ़िलहाल तो अच्छा महसूस कर रहा हूँ, एक एक प्लेटफॉर्म मिला जहाँ से अपनी आवाज़ को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुँचाने का मौका मिला है।
जी, आपने काफ़ी स्ट्रगल किया, काफ़ी समय के बाद आपको एक पहचान मिली, कैसे देखते हैं आप इसको?
देखिए, स्ट्रगल मेरा चौदह पंद्रह साल का रहा और स्टिल अभी भी आगे भी करते रहना स्ट्रगल। अपने आप किसी भी मुकाम पे आप पहुंच जाते हैं तो वहाँ पे बस स्थिर नहीं रहना चाहिए, उसके आगे का चीज़ आपको बार बार देखते रहना होता है। अ, ये कहूँगा कि अ, चौदह पंद्रह साल में काफ़ी ऐसे जीवन में उतार चढ़ाव आए और अब जाके थोड़ा सा लग रहा है कि बीच में मैं पिछले कुछ टाइम में मुझे लग रहा था कि जो भगवान ने मुझे ये कला दिया है, क्या मेरे तक ही सीमित रह जाएगा ये, लेकिन अब ऐसा महसूस नहीं होता है। अब लगता है कि मैं ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक और पहुंचूंगा।
अब आपको क्या लग रहा है कि आपकी सपना जो था वो साकार हो रहा है धीरे धीरे?
हाँ, मैं ये कह सकता हूँ कि मेरी गाड़ी जो है अब चल पड़ी।
चल पड़ी है, अभी गाड़ी कहीं रुकने वाली नहीं है।
जी। जी बिल्कुल, मैं अब पूरी कोशिश और पूरा जान लगा दूंगा कि अब ये गाड़ी रुके ना।
अच्छा, हि-, himeshreshammiya के टीम से आपके पास कब कॉल आया था?
अ, देखिए, उन दिनों जब जो वीडियोस, अ, अ, Facebook और, अ, Twitter पे और Instagram पे जब चल रहे थे, तो Twitter के माध्यम से जो है, अ, आया था कॉल।
जी। पहला के बात क्या हुआ था आपके साथ?
अ, मुझे, अ, सर की टीम से फ़ोन आया और जस्ट उन्होंने मुझे, अ, फ़ोन करके यही बोला कि कल आप मुंबई आ सकते हैं। तो मैं उस टाइम अपने दीदी के घर पे था बेगूसराय। तो मैंने कहा कि सर मैं आ सकता हूँ। फिर उन्होंने कुछ देर के लिए बोला कि मैं आपको कंफर्म करके आपको डेट फिक्स करता हूँ।
जी।
तो फिर कॉल आया, फिर नेक्स्ट वीक के लिए हमारा डेट फिक्स हुआ और फिर मैं गया मुंबई।
जी। थोड़ा अपने स्ट्रगल के बारे में बताइए हमारे दर्शकों को आप।
स्ट्रगलिंग पीरियड मेरा, अ, चौदह पंद्रह साल का रहा, जैसा कि मैंने पहले भी इंटरव्यूज़ में बताया, और <clears throat> लगातार अपने रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ जो मेरा मेन फोकस था, जो मुझे प्लेबैक करना था, उस चीज़ के लिए मैं निरंतर अपना प्रयास करता रहा। और लाइफ में बहुत सारी ऐसी उतार चढ़ाव आए, जैसे पापा नहीं रहे, भाई नहीं रहे, ये सारी चीज़ें रहीं लाइफ में, लेकिन फिर भी मैं अपने टारगेट पे स्टेबल रहा। और मैं यही कहूँगा कि बीच में एक, अ, अभी जस्ट पिछले महीने की बात है, दर्शकों ने इतना प्यार दिया है और मुझे लोगों का इतना सपोर्ट मिला है, इतना आशीर्वाद मिला है, जिसकी वजह से मैं आज यहाँ पे हूँ। और रही बात स्ट्रगल की, तो पहले भी इंटरव्यूज़ में मैंने आपको बताया, पहले भी आपको, अ, मैंने जी।
जी। चलिए अब आगे आता है, आगे सवाल पे। आपको दस गाने का तो मिल गया है कॉन्ट्रैक्ट, जिसमें से दो गाना आपने लॉन्च कर दिया है। हम चाहेंगे हमारे दर्शकों को अपना दोनों गाना थोड़ा सा, थोड़ा थोड़ा गुनगुना के आप बताइए।
जी, पहला गाना था अक्स टू, तो उसका मैं आपको अस्थाई सुनाता हूँ।
जी।
तू मेरा अक्स, तू मेरी जान बन गया, जो ना भूलूंगा तू वो निशान बन गया। तू है मौजूद हर वक्त मुझ में कहीं, छोड़ साया तेरा साथ एक पल नहीं। तू मेरा अक्स, तू मेरी जान बन गया, जो ना भूलूंगा तू वो निशान बन गया।
आपके गानों में काफ़ी दर्द दिखता है, ऐसा क्यों?
मैं आप ये कह सकते हो कि मेरा एक जो जोनर है, जो एक गायकी का एक जो जो फेवरेट जोन है, वो इधर ही है। तो एक होता है ना कि जैसे बहुत लोग हैप्पी मूड वाला गाना गाते हैं, जैसे मिका जी का आप ले लो, हमेशा हैप्पी और डांसिंग आइटम्स, और बहुत जैसे राहत फ़तेह अली सर, तो वो एकदम हाई स्केल पे ऊपर गाते हैं। तो उसी तरीके से हर एक सिंगर का जो है एक अपना एक जोन होता है जिसको बहुत स्ट्रॉन्ग करके रखते हैं। तो आप कह सकते हो कि मैं अपने आप को इधर बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग करना चाहता हूँ।
अच्छा, हिमेश <clears throat> हिमेश रेशमिया एक बात काफ़ी सारा आपके पास फ़ोन कॉल्स आया होगा गाने के लिए, आ, कितना आ, क्या क्या बात है कुछ बताइए।
हिमेश सर के द्वारा या
हिमेश रेशमिया के बाद आपके पास काफ़ी सारा फ़ोन कॉल्स आया होगा।
ओके जी जी। अ, अभी अ, कल्पना दीदी के साथ एक प्रोजेक्ट हमारा होगा और मुझे उम्मीद है कि दीदी के साथ जो प्रोजेक्ट होगा वो अपनी भाषा में होगा, अपने जी।
जी। जी। भोजपुरी में
और मैं अपनी भाषा से बहुत प्यार करता हूँ और बहुत साफ़ सुथरी और बहुत अच्छी भाषा है, तो उम्मीद करता हूँ कि वो जो प्रोजेक्ट आएगा दर्शकों को बहुत अच्छा लगेगा।
दर्शकों को बहुत अच्छा लगेगा। आपने जमाना टू गाना गाया, थोड़ा उसके बारे में थोड़ा गुनगुना के बताइए आप।
आ, जी बिल्कुल, मैं सुनाता हूँ। हम्म, तेरी खातिर हर एक कसम, हर एक रिवाज तोड़ देंगे, तेरे लिए ज़माना छोड़ देंगे, तेरे लिए ज़माना छोड़ देंगे।
अच्छा देखिए, भोजपुरी में काफ़ी सारा मतलब भोजपुरी जो बिहार में भोजपुरी का ज़्यादा ट्रेंड है, यहाँ पे ज़्यादा भोजपुरी लोग गाना सुनना पसंद करेंगे, तो आपके गाना दर्शक क्यों सुनेंगे, कैसे सुनेंगे, बताइए।
देखिए भोजपुरी, जैसा कि मैंने आपको बोला कि अपनी भाषा जो है बहुत प्यारी है और बीइंग अ म्यूजिशियन, एक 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 कलाकार के नाते मैं चाहूँगा कि जो मेरी अपनी भाषा है, साफ़ सुथरी भाषा, उसको अच्छे तरीके से रिप्रेजेंट करूं।
जी। जी।
मैंने बहुत बड़े बड़े ऐसे आर्टिस्ट देखे हैं, जैसे रेखा भारद्वाज जी, वो भोजपुरी गा रही हैं, तो आप भोजपुरी के स्तर को वो लोग ऊपर कर रहे हैं। तो मैं मेरा हमेशा से यही कॉन्सेप्ट रहा है कि भोजपुरी अच्छे से।
लेकिन आज तक आजकल तो कुछ लोग लगे हुए हैं भोजपुरी को काफ़ी हाई लेवल तक लेके जाने के लिए, ठीक है, लेकिन इसी बिहार में ही भोजपुरी को इतना अश्लीलता की तरफ लेकर जा रहे हैं, उनको आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
मैं बस ये कहूँगा कि जैसे आप अपने घर में सबकी इज्जत करते हैं, बिहार आपका अपना है, भाषा आपकी अपनी है, उसकी भी इज्जत करें, बस यही कहना हूँ।
जी, लेकिन अश्लीलता पे तो कुछ कहेंगे आप?
अब अश्लीलता पे क्या, बस यही कहूँगा कि लोग इज्जत करें अपनी भाषा को, जितना रिस्पेक्ट देंगे उतनी ही रिस्पेक्ट उनकी होगी।
अच्छा, ये गाना हमको आज आप भोजपुरी में सुनाइए आप, कोई भी।
<clears throat> सुनाता हूँ मैं आपको। अ, थोड़ा सैड है, पवन पवन सिंह जी का है, मैं सुनाता हूँ।
बिल्कुल बिल्कुल चलेगा। जी।
<clears throat> सब केहू जाने ला कि रोग बड़ा बाउर हा, तड़पा के जान लेला ऐसन माहुर हा। सब केहू जाने ला कि रोग बड़ा बाउर हा, तड़पा के जान लेला ऐसन माहुर हा। तब गलती बार बार काहे होला, तब गलती बार बार काहे होला, इश्क में लोगवा बीमार काहे होला, इश्क में लोगवा बीमार काहे होला।
अपनी इस सफलता को क्या क्रेडिट किसको देना चाहते हैं आप?
आ, देखिए, बहुत ऐसे हैं लोग जिनका सपोर्ट है और मतलब कि हो सकता है कि मैं खुल के नाम लूँगा तो बहुत ऐसे भी लोग हैं कि उनको बुरा लग जाएगा, इसलिए मैं आ, मैं ये कहना चाहूँगा कि बहुत ऐसे लोग हैं अ, जिनका सपोर्ट है और बाकी जो दर्शकों का जो मुझे प्यार मिला है अ, उसकी वजह से मैं यहाँ हूँ अभी।
अब तो आपके गांव में खुशी का माहौल होगा, घर में भी, भी काफ़ी लोग खुश होंगे, उसमें क्या कहना चाहेंगे आप?
हाँ, सभी लोग खुश हैं और यही और कामना कर रहे हैं कि और आगे जाऊँ।
और आगे जाएं, ठीक है।
जी।
चलिए, आपसे अंतिम सवाल एक और रहेगा हमको कि हमारे दर्शकों के लिए, thepanchayat के दर्शकों के लिए आप क्या संदेश देना चाहेंगे?
अ, मैं यही कहना चाहूँगा कि अच्छे कंटेंट मैंने कई बार सर के चैनल्स पे देखे हैं मैंने और अ, सर ने मुझे पहले भी इंटरव्यू किया है। दर्शकों से मेरा यही अपील है कि ज़्यादा से ज़्यादा सुनें इस इंटरव्यू को और जितने भी सर के इंटरव्यूज़ आते हैं उनको ज़्यादा से ज़्यादा सुनें और अपना प्यार दें, लाइक, शेयर और comment दबा के करें।
शुक्रिया हिमांशु जी हमसे बातचीत करने के लिए।
Thank you, thank you sir.
चलिए, हमारे साथ हिमांशु जी थे जो कि गाना गाया इन्होंने, मैंने भोजपुरी भी गाना गाया, काफ़ी दर्द भरी गाना इन्होंने गा कर हमें सुनाया। और इनका दिल्ली, मुंबई से दिल्ली आया, दिल्ली से पटना पहुँचे, पटना में इनका पहला इंटरव्यू है और सभी लोग से उम्मीद है आप सभी लोग दर्द देखेंगे और himanshu yadav को खूब सारा प्यार देंगे। चलिए फिलहाल इस बातचीत में इतना ही। मेरा नाम आदित्य, अपना panchayat देख रहे थे। बहुत बहुत शुक्रिया।